Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब ठीक ही होंगे। मैं शेयर कर रही हूँ आपके साथ Marathi bridal makeup tutorial. I hope आप लोगों को पसंद आएगा मेरा ये ब्राइडल मेकअप लुक। मैंने बहुत ज़्यादा मेहनत की है इस वीडियो को बनाने के अंदर। सो, मेरे चैनल पर आप अगर फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करिएगा गाइज। एंड जो इस वीडियो में अगर आपको कुछ भी कमी लगे ना तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। सो, ये मेरा फुल मेकअप लुक है, देख सकते हैं आप। अगर आप जानना चाहते हैं मेकअप लुक मैंने किस तरह से क्रिएट किया है तो आपको वीडियो को फुल वॉच करना पड़ेगा, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना। सो, चलिए देख लेते हैं मैंने ये मेकअप लुक किस तरह से क्रिएट किया है। सो, सबसे पहले हम अपने फेस को अच्छे से प्रेप कर लेंगे, किसी फेस वॉश से अच्छे से हमें फेस वॉश कर लेना है। उसके बाद हमें टोनर अप्लाई करना होता है जो मैंने पहले कर लिया था। अब मैं यूज कर रही हूँ निविया की सॉफ्ट मॉइस्चराइजर क्रीम। मॉइस्चराइजर करना अपने फेस को बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, अपनी स्किन को बहुत अच्छे से मॉइस्चराइजर कर लेना है और इसे टू मिनट के लिए हमें छोड़ देना है। उसके बाद में अब ये प्राइमर यूज कर रही हूँ। प्राइमर हमारे ओपन पोर्स को मिनिमाइज कर देता है, बेस को लॉन्ग लास्ट करता है। तो प्राइमर लगाना बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है, आपको प्राइमर ज़रूर भी यूज, ज़रूर यूज करना है। किसी भी ब्रांड का आप प्राइमर यूज कर सकते हो। अगर अपनी स्किन के टाइप अनुसार आप कोई भी प्राइमर यूज कर सकते हो। अब मैं ले रही हूँ एन वाई वे की ये ऑरेंज कलर कंसीलर, जहाँ पे मेरे डार्क स्पॉट्स हो रखे हैं ना पिंपल्स के, ये तो मेरे हमेशा रहेंगे ही, शायद ये कभी नहीं जाने वाले हैं। वहीं पर मैं इसे अप्लाई कर रही हूँ और अपने अंडर आई के ऊपर भी इसे लगा लूँगी। इस तरह से हमें लगा लेना है और मैं फिंगर टिप्स की हेल्प से ही इसे अच्छे से ब्लेंड करूँगी। हमें ज़्यादा रगड़ रगड़ के ब्लेंड नहीं करना है। जहाँ पर हमने प्रोडक्ट लगाए उसी के ऊपर हमें डेप डेप करते हुए अच्छे से इसको ब्लेंड कर लेना है। और हाँ, ज़्यादा भी ब्लेंड नहीं कर लेना है कि यह प्रोडक्ट वहाँ से हट ही जाए और कोई मतलब ही ना निकले प्रोडक्ट लगाने का। सो, अब मैं ले रही हूँ ये मिस रोज़ का कंसीलर, जहाँ पर मैंने जो ये ऑरेंज कलर करेक्टर लगाया था ना उसी के ऊपर मैं लगाऊंगी इसको। तो इस तरह से मैं लगा लूँगी, बहुत ही कम क्वांटिटी में लगा रही हूँ। और इसे ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी, डेप डेप करते हुए। जहाँ पर मैंने लगाया है मैं वहीं पर इसको अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। सो, अब मैं यूज़ कर रही हूँ ये लोरियल पेरिस का फाउंडेशन। काफ़ी अच्छा फाउंडेशन है, वाटर प्रूफ भी रहता है, लॉन्ग लास्ट भी रहता है, बहुत ही अच्छे से ब्लेंड भी हो जाता है। इसे लगाने के बाद हमारे फेस के ऊपर बहुत ही ज़्यादा शाइनिंग आ जाती है। इसको हमें डॉट डॉट करते हुए अपने फेस पे अच्छे से अप्लाई कर लेना है, नेक पर भी हमें लगाना है।
बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है कि नेक अलग दिखे और फेस हमारा अलग दिखे। अब मैं इस स्पंज की हेल्प से ब्लेंड कर लूँगी। आप चाहे तो ब्रश की हेल्प से ब्लेंड कर सकते हैं, स्पंज से भी ब्लेंड कर सकते हैं। देख सकते हैं मेरा बहुत ही अच्छे से ब्लेंड हो चुका है फाउंडेशन। अब मैं यूज कर रही हूँ स्विस ब्यूटी का कंसीलर हाईलाइटिंग के लिए। जहाँ पर मुझे हाईलाइट की नीड है वहीं पर मैं इसे अप्लाई करूँगी। बहुत ही कम क्वांटिटी में यूज कर रही हूँ मैं। अब इसे ब्लेंड कर लूँगी। I hope आपको सब समझ में आ रहा होगा। सो गाइज़, अगर आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लगे तो मेरे वीडियो को लाइक कमेंट से ज़रूर करिएगा और मुझे बताना मैं कैसा वीडियो बनाऊं, किस टॉपिक पे वीडियो बनाऊं, तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। मैंने कंसीलर को अच्छे से ब्लेंड कर लिया है। कंसीलर लगाने के बाद हमें इसको सेट करना होता है किसी भी लूज पाउडर से, कॉम्पैक्ट पाउडर से आप इसको सेट कर सकते हैं। मैं फेसेस कैनेडा का कॉम्पैक्ट पाउडर यूज कर रही हूँ। जहाँ पर मैंने कंसीलर लगाया मैं उसी के ऊपर अप्लाई कर रही हूँ। इस तरह से हमें सेट कर लेना है अपने पूरे बेस को। हमें आईब्रो सेट करने के लिए वेट एंड वाइल्ड की आईब्रो पैलेट यूज कर रही हूँ। यहाँ इसमें इसमें दोनों सेट पिक करके अच्छे से अपने आईब्रोज को फील कर लूँगी। जो मेरी नेचुरल शेप है ना, उसी को मैं फॉलो करते हुए इस शेप को, सॉरी, आईब्रो को फील करूँगी। इस तरह से हमें बहुत ही कम प्रोडक्ट यूज करना होता है। हमें आईब्रो फील करने के लिए बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा में नहीं लेना होता है, नहीं तो बहुत ही ज़्यादा फेक दिखाई देता है। एकदम नेचुरल लुक के लिए हमें बहुत कम क्वांटिटी में प्रोडक्ट यूज करना होता है और स्पूली की हेल्प से इसे अच्छे से कॉम करके हमें मिनिमाइज कर लेना है। सो, अब आती है अपनी आई makeup की। मैंने आई makeup के लिए एस एफ आर के आई शेडो पैलेट लिए। इसमें हमें बहुत सारे कलर मिल जाते हैं। हमें और दूसरा आई शेडो पैलेट लेने की ज़रूरत ही नहीं होती। इसमें हमें सारे सेट अच्छे से मिल जाते हैं। इसमें सबसे पहले मैंने ब्राउन सेट पिक किया था, उसको अच्छे से स्मज करके लगा लिया है। अब मैं ले रही हूँ ये ब्लू कलर का आई शेडो। इसे मैं अपने इनर कॉर्नर पर स्मज करते हुए इसे अंदर की तरफ स्मज करूँगी। थोड़ा थोड़ा लेके हमें थोड़ा बहुत कम प्रोडक्ट यूज करना है। थोड़ा थोड़ा लेके इसको अच्छे से स्मज कर लूँगी एक फ्लफी ब्रश की हेल्प से। इस तरह से मैंने अपने दोनों आइज़ के ऊपर अच्छे से लगा लिया है, देख सकते हैं आप। अब मैं जितना भी डस्ट आउट हुआ ना उनको एक ब्रश की हेल्प से अच्छे से क्लीन कर लूँगी। अब नेक्स्ट मैं ले रही हूँ ये सिल्वर कलर का आई शेडो। इसको मैं इसी के एप्लीकेटर से लगाऊंगी। मैं इनर कॉर्नर से लेके आई लिड तक इसको यूज कर रही हूँ। आप कंसीलर लगाने के बाद, कंसीलर लगा के उसके बाद में भी यूज कर सकते हैं या फिर इस तरह डायरेक्ट भी लगा सकते हैं।
सेम इसी तरह से मैं दूसरी आइज़ के ऊपर भी अच्छे से लगा लूँगी। इसी के एप्लीकेटर से अच्छे से आप लगा सकते हैं। अब मैं फिंगर टिप से थोड़ा सा स्मज कर लूँगी और ब्रश की हेल्प से भी अच्छे से स्मज कर लूँगी ताकि कोई हार्श लाइन दिखाई ना दे। मैंने आई makeup बहुत ही ज़्यादा सिंपल रखा है। मैं स्मॉल ब्रश लेके अपनी लोअर लाइन के नीचे भी जो मैंने ऊपर कलर यूज किए थे ना आई शेडो को, सेम वही कलर मैं अपने लोअर लेस के नीचे भी लगा लूँगी। इस तरह से हमें इसको स्मज कर लेना है। अब मैं आई बोन को हाईलाइट कर लिया है एंड इनर कॉर्नर को भी हाईलाइट कर लूँगी। सो, अब बारी आती है आईलाइनर की। आईलाइनर के लिए मैं मार्स का आईलाइनर यूज कर रही हूँ। बहुत ही अच्छा आईलाइनर है ये। मार्स के जितने भी सारे प्रोडक्ट होते हैं ना, बहुत ज़्यादा अच्छे आते हैं एंड अफोर्डेबल मिल जाते हैं और बहुत ही अच्छे प्रोडक्ट आते हैं। इस तरह से मैंने लगा लिया है। मैंने विंग बनाया है और आगे भी वी से बनाया है इनर कॉर्नर के ऊपर। देख सकते हैं आप, काफ़ी अच्छा आईलाइनर बना है। अब मैं यूज कर रही हूँ गुड वाइब्स का ये काजल, जिसे मैं वाटर लाइन के ऊपर अच्छे से लगा लूँगी। लगाने के बाद हमें एक ब्रश की हेल्प से इसको अच्छे से स्मज कर लेना। स्मज करने के बाद ना बहुत ही अच्छा लुक आता है, ऐसे फेक सा दिखाई नहीं देता। हमें इस तरह से काजल लगा के छोड़ना नहीं चाहिए, इसको थोड़ा स्मज करने के बाद बहुत ही अच्छा लुक आता है। ऐसे एंड में अब ये मेबलिन का मस्कारा यूज कर रही हूँ। मेबलिन का मस्कारा मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है एंड मार्स का मस्कारा भी मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। ये दोनों मस्कारा मेरे पास है। एंड अब बारी आती है अपने फेस को कॉन्टूर करने की, एक शेडो देने की अपने फेस के ऊपर, फेस को पतला दिखाने के लिए मैं ये S F R contour palette use कर रही हूँ। इसी में हमें सारे सेट मिल जाते हैं। मैंने ये पाउडर कॉन्टूर यूज किया है। पाउडर कॉन्टूर यूज करना बहुत ही इजी होता है। जहाँ मुझे कॉन्टूर करने की ज़रूरत थी वहाँ पे मैंने कर लिया है। इस तरह से मैं अपने फिंगर से भी अच्छे से कॉन्टूर कर लूँगी अपने नोज़ के ऊपर। एंड सेमी पैलेट से मैं ये ब्लेसर यूज कर रही हूँ। इसमें हमें blusher, highlighter and contour, bronzer सब मिल जाता है। इस तरह के प्रोडक्ट मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगते हैं जिसमें सभी चीज़ मिल जाती है ना। ये ट्रेवल फ्रेंडली होता है, बहुत ही हमें ज़्यादा प्रोडक्ट यूज करने की ले जाने की ज़रूरत नहीं होती है। तो इस तरह के आप प्रोडक्ट रख सकते हैं। एंड सेम पैलेट से ही मैंने हाइलाइटर लगा लिया है, देख सकते हैं आप। अब मैं एन वाई का शेडिंग इस पर यूज कर रही हूँ अपने फेस को सेट करने के लिए। अब मैं लिपस्टिक के लिए लिक्विड कलर की लिपस्टिक यूज कर रही हूँ जो मेरी साड़ी से मैच करती हुई है। आप पहले लिप लाइनर लगा के फिर उसके बाद में लगाइए लिक्विड लिपस्टिक, तो बहुत अच्छे से लग जाएगी। लिप लाइनर यूज करने के बाद ना लिपस्टिक इधर उधर फैलती नहीं है, अच्छे से लग जाती है। देख सकते हैं आप, मेरी लिपस्टिक लग चुकी है। अब मैंने बिंदी लगा ली है, गोल्ड कलर की मैं ज्वेलरी पहन लूँगी इस तरह से। एंड मांग टीका भी मैंने लगा लिया है।
I hope आप लोगों को पसंद आएगा। मैंने पूरी कोशिश की है मराठी लुक की, तो मेरी मेहनत अगर आपको थोड़ी बहुत भी लगे तो मेरे वीडियो को लाइक कमेंट से ज़रूर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब किए बगैर बिल्कुल ही मज़ा आएगा गाइज। सो गाइज ये है मेरा final makeup look. I hope आप लोगों को पसंद आएगा। अगर आप ब्राइडल बनने वाली हो तो आप सेल्फ भी इस तरह से रेडी हो सकते हो। बहुत ही सिंपल सा makeup look है ये, तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। सो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, thank you for watching.